हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sansCARi sumit। लास्ट ईयर जब मारुति सुजुकी ने यानी डिनाई कर दिया था कि अब वो diesel engine के साथ कंटिन्यू नहीं करेंगी, तो बहुत ज़्यादा एकदम शॉकिंग सी वेव आ गई थी पूरी इंडस्ट्री में, क्योंकि सबसे बड़ा जो मार्केट शेयर है वो मारुति रखती है और उसमें भी diesel मतलब diesel मतलब वीडीआई ये नाम हो चुका था, क्योंकि उसके जो जो अपने ट्रेडमार्क रहते हैं वो वीडीआई नाम से रहते हैं। तो इसी वजह से वीडीआई वीडीआई हर चीज़ में, चाहे स्विफ्ट की बात हो, डिज़ायर की बात हो, चाहे ब्रेजा की बात हो, हर जगह बस वीडीआई मोस्टली, यानी 65% से ऊपर जो मार्केट शेयर होता था वो मारुति की ओवरऑल सेल्स में सिर्फ diesel engine का रहता था। लेकिन जैसे ही मना किया गया वैसे एकदम से सबसे पहले तो जितने भी फ्लीट ओनर्स थे उनके पैरों से ज़मीन खिसक गई, क्योंकि जो भी ब्रेड एंड बटर होता है वो diesel engine ही होता है लॉन्ग रूट के लिए। देखो शॉर्ट रूट में जैसे अपने लोकल में जो टैक्सी चलती हैं, ओला वगैरह जो अपने दिल्ली में या किसी भी एरिया में चलती हैं, तो वहाँ तो सीएनजी वर्क कर जाती है। लेकिन जब बात आती है लॉन्ग टूर की तो वहाँ पर diesel engine के अलावा कोई और दूसरा साथ नहीं दे पाता। तो भाई उनके तो होश फाख्ता हो चुके थे कि आखिर हो कहाँ गया। धीरे धीरे लोगों ने सब्र लिया और धीरे धीरे जो बाकी भी ओनर थे वो hyundai की तरफ मूव करने लगे। लेकिन अब जैसे कि आपको पता ही है, hyundai के पास भी इस समय जैसे पहले वैरायटी ऑफ इंजन्स रहता था, वन पॉइंट ज़ीरो वाला, फिर वो डेवलप करके जो 1.1 वाला था जो आता था अपनी ग्रैंड आई टेन में, फिर उसे डेवलप करा 1.2 में ही कर दिया था। और उसके अलावा जो हमारा 1400 सीसी वाला engine है वो भी था, 1600 सीसी वाला engine भी था, और जो बड़ी गाड़ी उनमें भी था। लेकिन अब जो स्टेटमेंट दिया है hyundai ने, उससे भाई जितने भी इस समय वाले ओनर है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो सेल्स हो रही है, अगर सियाज लोग नहीं खरीद रहे और उसकी जगह उस बजट में वरना खरीद रहे हैं, तो उसका सबसे पहला जो रीज़न है वो यही हो रहा है कि वरना diesel engine में आ रही है। तो अब आपको पता है B S seven, B S seven जो अगले नॉर्म्स स्टार्ट होने वाले हैं वो हो गए 2025 में, जो इस समय की गवर्नमेंट की गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग। तो 2025 से hyundai ने मना कर दिया है बिल्कुल कि हम जो अगला जो नॉर्म आएगा उसमें diesel engine की आर एन डी अब नहीं करेंगे। मतलब आर एन डी तो अभी से बंद कर दी है, जो इस समय चालू हैं engine वही रहेंगे। 1.5 वाला इस समय engine है वही चालू रहेगा, और 2025 आते आते वो भी सब diesel engine से हाथ वाथ धो बैठेंगे, कुछ नहीं रहेगा diesel engine में। तो अगर जितने भी मारुति वाले थे वो थोड़े से जेलस हो रहे थे या फिर कंफ्यूजन में थे कि यार हम hyundai लेना ले, तो देखो 3 साल बाद 4 साल बाद वो भी वहीं के वहीं आ जाने। जो आगे अब 2022 से फुल बूम पे आर एन डी स्टार्ट होने वाली hyundai की भी, वो इलेक्ट्रिक कार्स को लेकर रहने वाली है। मारुति ने भी स्टार्ट कर दिया है। सबसे पहला जो प्रोडक्ट आने वाला है वो वैगन are के थ्रू आएगा इलेक्ट्रिक में। कोना जो है वो hyundai की ऑलरेडी आ चुकी है और अब बाकी जो कार्स है उनको भी डेवलप करना है। तो इस तरह से आगे आने वाले समय में अगर आप diesel engine के लिए सोच रहे हैं या प्लान कर रहे हैं या अभी आपके मन में है कि diesel engine लें, तो प्लीज़ यही कहूँगा, अगर पेट्रोल engine में जाएँ तो ही फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि आपको कार तीन या चार साल नहीं रखनी, आपको कार बहुत मतलब आठ से दस साल तो कोई भी जेन्युइन आदमी रखता ही है जो नई कार ख़रीदता है, और वैसे पंद्रह साल तो एज है ही है। और इसीलिए बस ये एक इन्फॉर्मेशन थी कि जिन जिन लोगों के मन में ये ख्याल आ रहा है कि हाँ हम भाई diesel गाड़ी ले लें, hyundai की गाड़ी ले लें, मारुति को छोड़ दें, मैं मारुति के वकालत नहीं कर रहा, कुछ नहीं कर रहा। धीरे धीरे सब कंपनीज अब फॉक्सवैगन ग्रुप ने भी कह दिया हम diesel engine को क्विट कर रहे हैं, और बाकी जितने भी बड़े बड़े जायंट हैं, देखो इंडिया में सबसे पहले नंबर पर मारुति सुजुकी वो क्विट कर चुका है, hyundai ऑलरेडी कह चुका है, थर्ड नंबर पे जो अपने आता है महिंद्रा, महिंद्रा का भी अब जो प्लान है आप देख ही रहे हैं, जो ई के you we आ चुकी है, मतलब इलेक्ट्रिक की तरफ जाने का हो गया। हालांकि महिंद्रा का तो ब्रेड बटर पूरा पूरा हम ये कह सकते हैं, क्योंकि वो मोस्टली एस यू वी सेगमेंट में ही जाते हैं, बड़े सेगमेंट में, वहाँ पर जो रहेगा वो रहेगा। लेकिन जहाँ तक उम्मीद है ओवरऑल कि महिंद्रा भी धीरे धीरे उस तरफ चला जाएगा। और एक बात और, अगर कुछ लोग कहेंगे कि भाई diesel engine दोबारा से आने वाला है, मारुति लेकर आने वाले हैं, तो बात आपकी सही है, लेकिन वो जहाँ तक उम्मीद है वो सिर्फ टूअर, टूअर मतलब जो भी फ्लीट वाले मॉडल्स आते हैं उनके लिए स्पेसिफिक आने वाला है। जनरल पर्पज, जनरल पब्लिक के लिए, हम, हम हमारे लिए, आपके लिए वो 90% चांसेस है कि वो नहीं आएगा। ट्रायल चल रहा है, लेकिन जिस तरह का उसका प्रीमियम होने जा रहा है और बाकी सब चीज़ें, वो बेनिफिशियल भी नहीं रहेगा। तो अगर कुछ लोग कहने वाले थे या कमेंट करते कि भाई diesel engine आने वाला है मारुति का, तो मैं खुद कह रहा हूँ आने वाला है। ट्रायल चल रहा है अभी, अभी उनकी तरफ से ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं आया, सिर्फ जो ट्रायल है वही देखा गया है और यही अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि वो जो कमर्शियल व्हीकल्स रहेंगे उन्हीं के लिए वो आएगा। तो ये था इस वीडियो में छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब कर लेना sansCARi sumit चैनल को। गिव अवे ऑलरेडी चल रहा है, तो जिन जिन लोगों ने अब तक सब्सक्राइब नहीं करा है वो प्लीज़ कर लो। जाके जो इंस्टा अकाउंट है, अपना इंस्टा आईडी है, उस पर जाके मुझको फॉलो करो और पार्टिसिपेट कर लो गिव अवे में। जय हिंद।